विधानसभा चुनाव के परिणामों में प्रदेश की छह लोकसभा आदिवासी सीटों पर भाजपा का सियासी समीकरण बिगाड़ दिया है। आइए जानते हैं इन छह लोकसभा की सीटों के बारे में। धार लोकसभा सीट। इस संसदीय क्षेत्र में आने वाली आठ विधानसभा सीटों में से छह कांग्रेस के पास और दो बीजेपी के पास बची हैं। 2009 में कांग्रेस के गजेंद्र सिंह राजू खेड़ी जीते थे, लेकिन मोदी लहर में बीजेपी की सावित्री ठाकुर ने 2014 में कांग्रेस से ये सीट छीन ली। अब बीजेपी इस सीट पर नया चेहरा तलाश कर रही है और कांग्रेस राजू खेड़ी पर दांव खेल सकता है। मंडला, यहाँ की आठ विधानसभा सीट में से छह पर बीजेपी और दो पर कांग्रेस का कब्जा है। बीजेपी सांसद फग्गन सिंह कुलस्ते एंटी इनकम्बेंसी के शिकार हैं। बीजेपी कुलस्ते का टिकट काटकर नए चेहरे को और कांग्रेस पूर्व विधायक संजीव उइके को मौका दे सकती है। शहडोल, बीजेपी के ज्ञान सिंह सांसद हैं। आठ विधानसभा वाली संसदीय सीटों में कांग्रेस और बीजेपी के पास चार चार सीटें हैं। कांग्रेस नए चेहरे के जरिए इन सीट को जीतना चाहती है। बैतूल, बीजेपी सांसद ज्योतिर्धुर्वे जाली जाति प्रमाण पत्र के मामले में फंसी हैं, इसलिए उनका टिकट कटना तय माना जा रहा है। यहाँ भी चार चार विधानसभा सीट बीजेपी कांग्रेस के पास हैं। कांग्रेस के पास कई दावेदार हैं। खरगोन, कांग्रेस मजबूत स्थिति में है। आठ विधानसभा सीटों में से एक बीजेपी, एक निर्दलीय और छह कांग्रेस के पास है। बीजेपी अपने मौजूदा सांसद सुभाष पटेल का टिकट काट सकती है। रतलाम झाबुआ, ये इलाका कांग्रेस का गढ़ है। 2014 में मोदी लहर में बीजेपी के दिलीप सिंह भूरिया जीत गए, लेकिन उनके निधन के बाद 2015 में लोकसभा उपचुनाव हुआ, जिसमें फिर से कांग्रेस के कांतिलाल भूरिया जीत गए। यहाँ पांच विधानसभा सीटें कांग्रेस और तीन बीजेपी के पास हैं। प्रदेश की शहडोल, मंडला, बैतूल, खरगोन, धार और रतलाम सीट आदिवासी बाहुल्य है। यहाँ कांग्रेस मजबूत स्थिति में है तो बीजेपी अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही है। बीजेपी के पास पांच सीटें जरूर हैं, लेकिन इस चुनाव में इन सीटों को बचा पाना अब आसान नहीं लग रहा है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.